नमस्कार दोस्तों मैं हूँ स्रवड पटवा और आप देख रहे हैं टेक्निकल सुलसुली दोस्तों इस वीडियो में भिलाई इस्पास से अंतर भिलाई दूर्ग चत्रिस गड़ में एक वर्षी आईडियाई ट्रेड अपरेंटिसिप सुत्र दोपचार बाइस ट्रेश हे दूँ 11 अलग-अलग ट्रेड के कूल 649 वदों पर भरती निकाली गई थी इसमें चैनित अभियर्थियों का दस्तावेज परिक्षड मेरे जनकारी के अनुसार हो चुका है अब आगे क्या होने वाला है इस वीडियो में आप जानेगे थम्रेल को देखकर आप सभी समझ ही गए होंगे मैं उन टॉबिक के एकार्डिंग आप सभी को जनकारी देने वाला हूँ जिन अभियर्थियों का यहां दस्तावेज परिक्षड हो चुका है उन सभी को हमारी तरब से बहुत सारी सुप कामना है अब आप सभी लोगों का जोईनी के लिए चैनित हो चुका है यहां 11 अलग-अलग ट्रेडों के लिए अलग-अलग डेड में दस्तावेज परिक्षड लिए गए है जिस ट्रेड का जिस तीथी को दस्तावेज परिक्षड के लिए बुलाए गया था उन सभी दस्तावेजों के साथ दिनांग 15 जून 2022 को मेरे जनकारी के अमसार सभी ट्रेट वालों को बुलाए गया है तो आप सभी अपने समस्त अज़ूरे दस्तावेज साथ में लेकर जाएंगे जोईनिंग के लिए आप सभी को दस्तावेज परिक्षण के दिन डिबार्टमेंट की ओर से 15 जून 2022 को बुलाया गया है ऐसा जनकारी मुझे चैनित अभियर्थियों ने बताया है तो आप सभी 15 जून 2022 को पुनह जहां दस्तावेज परिक्षण के लिए गये थे वहीं आप सभी लोगों को जाना है मुझे जो जनकारी मिला है मैं उसके एकार्डिंग आप सभी को बता रहा हूँ कियोंकि जो आनिक के संबंध में या रस्तावेज परिक्षण के संबंध में किसी भी परकार का पोर्टर पर सुचना उन्होंने अपलोड नहीं करते हैं जिसके कारण मैं आप सभी लोगों को कोई अफिसियल नौटिकेशन नहीं दिखा पाऊंगा जब आप सभी लोग 15 जून 2022 को वहां उपस्तित होंगे तो आप सभी लोगों से एक कॉंट्रेक्ट साइन कराया जाएगा जिसकी इवाधिता सिर्फ एक वर्स के लिए होगी एक वर्स के बाद आप सभी लोगों का कॉंट्रेक्ट समाप्थ हो जाएगा पथवा आप सभी लोगों का अप्रेंट्रेक्ट साइन कैसे कर पाएगे उसका वीडियो आप सभी को आई बटन और इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन वाक्स में भी जाएगा उसको आप सभी लोग पहले देख लेंगे ताकि उस तिथी को contract sign करते समय किसी भी परकार का दिक्कत न हो जिन अभियर्थियों का यहां selection हुआ है आप सभी लोग apprenticeship प्रसिक्षण के सांच सांथ यदि college कर रहे हों या किसी प्रतियोकता परिक्षण की त्यारी कर रहे हों तो आप सभी लोग आराम से कर सकते हैं क्योंकि आप सभी लोगों का जब apprenticeship प्रसिक्षण बुड़ होगा तो किसी भी परकार का final exam नहीं होगा आप सभी लोगों को department की ओर से जो internal marks critical और seasonal के दिया जाएगा उसकी according ही आप सभी लोगों को digit के द्वारा पास कर दिया जाएगा इसलिए आप सभी लोग अपना college या किसी भी प्रतियोकता परिक्षण की त्यारी कर रहे हों तो आराम से कर सकते हैं यहां आप सभी लोगों सिर्फ प्रसिक्षण करना है इसलिए किसी प्रकार की त्यारी में आप सभी लोगों को बातता नहीं आएगी जिन अभ्यर्थियों का यहां चैन नहीं हुआ है वे सभी अभी इंतजार करेंगे क्योंकि जिस तिथी को यहां ज्वानिंग लेटर के लिए बुलाये गया है उस तिथी तक बहुत सारे बच्चों का यदि अधूरा दस्तावेश रहेगा तो सायद उन्हें पुना अवसर नहीं दिया जाएगा तो उस कंडिशन में परतिक ट्रेड का सीट रिक्थ हो सकता है सीट रिक्थ होने बेन मेरिट के अनुकरम में यदि आपका चयन होता है तो आप सभी लोगों को डिपार्टमेंट की ओर से बुलाया जाएगा आप सभी लोग अपना समझ दस्तावेश तयार रखेंगे यहां जिन अभिर्थियों का चयन हुआ है वे सभी अपनी जनकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बाक्स में दिये कए वाट्स अप नमबर पर देने का कस्ट करेंगे इस तरह मैंने वीडियो के माध्यम से छोटी सी जनकारी देने का कोसिस किया है आप सभी को यह जनकारी कैसा लगा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ सेयर करें Thanks for watching